Hello everyone, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सब बढ़िया होगी और बढ़िया ही होना चाहिए. चलो, तो देखो अभी तक हमने बहुत सारे अलग-अलग house देखे या फिर building भी देख ली, अब हम देखेंगे कि स्कूल किस तरह से बनाते हैं. तो स्कूल का drawing बनाएंगे आज. तो सबसे पहले हमें बनाना है एक square, बढ़ा सा square बनाना है. तो बढ़ा square के लिए आप चाहें तो scale का भी use कर सकते हो. तेकिन मैं यहाँ four dot देखे line बना रही हूँ. अगर आपकी line गलत होती है तो उसे erase कर लो, और फिर से बनाने की कोशिश करो. ठीके, चलो. यहाँ पर मैंने एक square बना लिया, अब मैं चाहती हूँ कि यह line को और बढ़ाओ. और इस side में भी एक rectangle का shape बना देती हूँ. इस तरह से. देखो हमने क्या किया, एक square बनाया और दो rectangle बनाई. अगर आपको यह video थोड़ा सा fast हो रहा है, तो आप उसे post करकर के देख लेना और complete कर लेना. उसके बाद मैं यहाँ फिर से एक line दे रही हूँ. यहाँ पर भी एक फिर से एक line और यहाँ उपर की तरब भी. उसके बाद मैं यहाँ पर एक डोर बना रही हूँ, बड़ा सा. इस तरह से. यहाँ पर मैं कुछ windows एड़ करूँगे, लेकिन windows एड़ करने के लिए वो एक ही line में आएं, इसलिए मैं यह light light line खीच रही हूँ. तो देखो, एक्तम lightly मैंने line खीच लिए, अब इसके अंदर हम window एड़ करेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर कर रही हूँ. इस तरह से. उसके बाद यहाँ पर भी हम कुछ छोटे-छोटे windows एड़ करेंगे. सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर कुछ line निकाल लिए हैं. ठीक है? वाण, टू, और यहाँ पर last में और एक set बनाएंगे. तो देखते हैं कितने line बेटते हैं हमारे. उसके बाद यहाँ पर फिर से. इस तरह से. तो हमने कितने line निकाले टोटल? वाण, टू, थ्री, फॉर, फाय, शिक्स. तो सेम हम इस side में भी six line निकाल लेते हैं. वाण, टू, थ्री, फॉर. या बीच वाले line थोड़ी सी कम रखते हैं ताकि हमारे six line बेट जाए. अब हम यहाँ पर. इस तरह से. हमने यहाँ पर बहुत सारे windows बना लिये हैं. I hope कि आपको यह drawing थोड़ा सा difficult लगी. लेकिन don't worry, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती. इसलिए हमेशा कोशिश करना चाहिए. यहाँ पर मैं एक banner बना रही हूँ. जिस पर आप अपने school का नाम लिखना. लेकिन फिलाल मैं यहाँ पर सिर्फ school लिख रही हूँ. देखो. इस तरह से. उसके पास school के आजू बाजू में कुछ पेड़ भी होते हैं. तब पेड़ भी निकालेंगे. कुछ पेड़. अब यह जो विंडो हमने बनाई थी. उसके बीच में भी ऐसे कुछ लाइन निकाल लेते हैं. देखो. निकालते समय कभी-कभी लाइन्स हमारी तेड़ी होती है. पर जब हम बॉर्डर करते हैं उसको तब उसे ठीक करना बहुत ज़रूरी होता है. यहाँ पर हम school का एक garden भी बना लेंगे. तो इस garden में कुछ जाड़िया निकाल लेते हैं. इस तरह से तोनों तरफ ठीक है. उसके बाद पीछे की साइड में एकाट ट्रे नजर आ रही है, वैसा भी दिखा सकते हैं. इस साइड में थोड़ी से छोटी दिखा रहे हैं. तो हमने यह हमारा ड्रॉइंग कम्प्लेट कर लिया. अब बारी है उसे बॉर्डर करने की. लेकिन बॉर्डर करने से पहले एक बार ध्यान से अपने ड्रॉइंग को देखो. कहीं कोई सेफ हमारा गलत तो नहीं हुआ ही. अगर हुआ है तो उसे पहले ठीक कर लो. बाद में बॉर्डर की तरफ जाना. चलो. तो मुझे तो सब ठीक नजर आ रहा है. अब मैं उसे बॉर्डर करती हूँ. बॉर्डर करते समय हमेशे ध्यान रखना. आपको एकदम स्ट्रेट लाइन निकालनी है. ना कि हमें ऐसे रुक रुक के लाइन्स निकालनी है. यहाँ पर हम लिख देंगे स्कूल. उसके बाद यहाँ पर कुछ विंडोज है. वो विंडोज भी हम बना लेते हैं. आपको बॉर्डर करनी है. कोई बे जल्बाजे नहीं करनी. हो सकता है मेरा यह विडियो थोड़ा सा फास्ट हो जाए आपके लिए. लेकिन कोई बात नहीं. उसे थोड़ा सा पॉस कर लेना. लेकिन बॉर्डर एकदम पर्फेक्ट होने चाहिए. बिल्कुल मेरी है उस तरह से. आपको आपने बनाय हुए ट्रॉइंग अगर मुझे दिखाना है ता आप मुझे वाट्सअप पर सेंड कर सकते हो. मेरा वाट्सअप नंबर है 7020-8929-80 मैं यहाँ पर लिख कर देती हूँ. 7020-8929-80 आप चाहे तो इसका यह नंबर डायल करके मुझे वाट्सअप कर सकते हो. कि आपने किस तरह से ड्रॉइंग निकालके देखी. क्योंकि मुझे आपके ड्रॉइंग देखना बहुत पसंद है. देखो, कितनी आसान इसे हमने ये विंडोस क्रियेट कर लिये. बराबर सब विंडो एक दूसरे के नीचे है. कही पर भी ऐसा नहीं कि कोई इधर उदर भागी हुई है. देखो, यहाँ पर जो पेड़ है, उसको भी हम बॉर्डर कर लेते हैं. आप जाहो, तो स्कूल के पीछे यहाँ पर एक सर्ण भी दिखा सकते हो. परफेक्ट, चाहें तो दो बर्ड्स भी दिखा दूँ. तो इसे हम जो पैंसिल के लाइन हैं, उसे हम एरेज कर लेते हैं. तो इसे हम कलरिंग करेंगे. तो हमने जो एक्स्ट्रो के पैंसिल की लाइन हमें दिखाई दे रहे थे, उसको हमने हटा दिया. अब हम कलर दे सकते हैं, आपके पसंदिता. देखो, मैंने यहाँ पर जो कलर दिया हुआ है, जरूर नहीं है कि आपको भी वही सेम कलर देना है. आप चाहें तो कोई और दूसरा कलर भी दे सकते हो. फिलाल मैं यहाँ पर दे रही हूँ पिच कलर. बच्चे उसे स्कीन कलर भी बुलाते हैं. यहाँ पर पूरा जो स्कूल है, स्कूल को मैंने यह लाइट पिच कलर दे दिया. सबसे पहले बॉर्डर में उसके बाद फिल करो. देखो मैंने कैसे बड़ी बड़ी विंडो बनाई हुई है. I hope कि आप भी बड़ी ही बनाओगे. अगर आपकी विंडो छोटी है, तो वो देखने में अच्छी नहीं दिखेगी. इसलिए बड़ी बड़ी विंडो बनाओ. इसके बाद मैं दोंगे यहाँ पर उपर की तरफ ब्ल्यू कलर. देखो कितना खुबसुरत दिखाई दे रहा है. यह जो बैनर है, बैनर के उपर दूंगी में यलो कलर. यह जो डोर है, डोर को भी हम यलो कलर देंगे. जो सन है, सन को भी यलो ही कलर देना है हमें. अब चाहे तो ऐसे बीच में लाइन भी खिश सकते हो. इस तरह से. उसके बाद, जो ट्री है, ट्री के उपर उपर हमें देना है यलो कलर. ठीक है, इस तरह से. उपर के साइड में. देखो, सिर्फ उपर के साइड में. उसके बाद हम देंगे पैरेट गरिन कलर. देखो, आइस्ते आइस्ते से कलरिंग करनी है. कई बाहर ना चला जाए आपका कलर. देखो, हमने यहाँ पर दे दिया अलो और पैरेट गरिन कलर. और हमने अच्छे इसे कलरिंग कर ली. ओकी. जो विंडो है, विंडो को आप चाहे, तो ब्लू कलर दे सकते हो. या पिर आपके पसंदिदा कोई दूसरा कलर होगा, तो वो भी आप दे सकते हो. तो मैं सोच रही हूँ कि आज मैं कुछ अलग टाइप का कलर दूँगे. जैसे कि ब्लू ही है, लेकिन ऐसे लाइन्स दूँगे दो-दो. देखो, जैसे कि समझ में आजाए कि ये कोई काच है और ये शाइन कर रहा है. देखो, इस तरह से. सिर्फ दो-दो लाइन निकालनी है आपको. यहाँ पर कही पर दो दे दो, कही कही पर एक, क्योंकि ये विंडो जो है इस साइट की, ये है छोटी. देखो, हो गया कम्प्लेट. यहाँ पर हम प्लेग्राउंड को भी कलर करेंगे. तो यहाँ पर जो प्लेग्राउंड है, उसमें ग्रास लगा हुआ है. और यहाँ पर भी हम कलर कर रहे हैं, देखो, इस तरह से. और इसको अच्छे से फिल कर लो. अगर बीच बीच में कोई वाइट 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 लाइन्स नजर आ रही है, तो उसको हम यलो कलर से कवर कर लेंगे, ताकि वो और भी खुबसूरत दिखे. देखो, अभी हम यलो कलर दे रहे हैं. इसके बीच में अगर आपको कुछ ग्रास दिखाने हैं, तो आप दिखा सकते हूँ. देखो, देखो कितने खुबसूरत तरीके से हमारा ये स्कूल रेड़ी हैं. चलो, मिलते हैं अगले वीडियो में. I hope कि मैं जैसे जैसे बता रही हूँ, वैसे वैसे आप फॉलो कर रहे हूँ. मुझे आपकी जो आर्ट वर्क से वो देखना बहुत पसंद आएगे, आप भेजना मत भूलना, वाटस अप पर तब तक मिलते हैं, उसके बाद हम अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए सबको, बाई बाई.